इस वीडियो में दी गई जानकारी ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। ये नोटबुक और विकिपीडिया से ली गई है। कृपया कुछ भी मेडिसिन और ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। कुछ मेडिसिन और ट्रीटमेंट ना लीजिए, ये जानलेवा भी हो सकता है। Thanks by team MT.
नमस्कार दोस्तों, welcome friends M T Medi Tube में फिर एक बार आप सबका स्वागत है। आज रिव्यू करेंगे एजिकेम ढाई सौ एम जी टैबलेट के बारे में। आज जानेंगे इसके अंदर कंटेंट सॉल्ट क्या है, इसके प्राइस क्या हो सकता है, इसके सही में डॉक्टर रिकमेंडेड डोज क्या है, ये कौन सा सनी की मेडिसिन है, इसके यूज करने के बाद साइड इफेक्ट क्या हो सकता है, इसको यूज़ करने का तरीका क्या है, या डोज क्या सही में रह सकता है, प्रेगनेंसी में यूज कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, सब कुछ पूरी डिटेल्स में जानेंगे। पूरी वीडियो के साथ बने रहिए, पूरी जानकारी लीजिए, क्योंकि आधा अधूरा जानकारी जान लेवा भी हो सकता है। चलिए वन स्टेप लाना एडवांस मेडिकल नॉलेज की तरफ बढ़ जाए। एल्केम लेबोरेटरीज द्वारा बनाया जाने वाला एजिकेम ढाई सौ एम जी, जिसके अंदर कंटेंट सॉल्ट मौजूद है azithromycin ढाई सौ एम जी, यानी azithromycin दो सौ पचास एम जी के स्ट्रेंथ में इसके अंदर मिलाया जाता है। हालांकि मार्केट में azithromycin का टैबलेट, सिरप दोनों फॉर्म में ही मिल जाता है। एक सौ एम जी, ढाई सौ एम जी और पाँच सौ एम जी के स्ट्रेंथ में मिलाया जाता है। आज बात करेंगे ढाई सौ एम जी टैबलेट के बारे में। इसे काम एक ही होगा, सिर्फ डोज का फ़र्क रहेगा, एज रिस्ट्रिक्शन का फ़र्क रहेगा, लेकिन सब azithromycin मॉलिक्यूल का मेडिसिन के रिव्यू एक ही होगा। इसके बहुत सारा सब्सटीट्यूट ब्रांड मार्केट में मिल जाता है, जैसे एजिसिब मिल जाता है, ए टी एम मिल जाता है, एजिकेम मिल जाता है, एजिथ्राल मिल जाता है। बहुत सारा सब्सटीट्यूट ब्रांड मार्केट में मिल जाता है। जो भी आप लोगों को सस्ता मिले, आसानी से मिले, आप ले सकते हो, सबके काम एक ही होगा। इस एजिकेम का प्राइस हो सकता है छः टैबलेट का सेवेंटी नाइन से लेकर एट्टी रुपये के बीच में। बहुत ही आसानी से आपको हर मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही आप खरीद सकते हो, खुद से ना खरीदिए, खुद से ना यूज कीजिए। azithromycin एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम Antibiotic है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए यूजेस लिया जाता है। बहुत सारा बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये ख़त्म कर सकता है। Antibiotic होने के कारण से इसके सबसे ज़्यादा यूजेस होता है आर टी आई, यानी respiratory tract में कुछ भी इन्फेक्शन हो गया हो, उस इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए Antibiotic के यूजेस लिया जाता है azithromycin का। कान में कुछ भी इन्फेक्शन हो गया हो, कान में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा हो, मवादे आ रहे हो, उस सिचुएशन में इस मेडिसिन का यूजेस लिया जाता है। नाक में इन्फेक्शन हो गए हो या आँखों में इन्फेक्शन हो गया हो, उसी सिचुएशन में azithromycin यानी एजिकेम मेडिसिन का यूजेस लिया जाता है बहुत ज़्यादा। throat का कुछ भी इन्फेक्शन हो, गले में जलन हो, टॉन्सिलाइटिस हो, टॉन्सिलाइटिस बच्चों में सबसे ज़्यादा होते हैं। टॉन्सिलाइटिस के कारण से गले में बहुत ज़्यादा पेन होता है, बुखार आते हैं, निगलने के लिए प्रॉब्लम होता है, उस सिचुएशन में उस सिचुएशन को ठीक करने के लिए सबसे ज़्यादा यूजेस लिया जाता है azithromycin मेडिसिन का। lungs में कुछ भी इन्फेक्शन हो गए हो, उसमें मुख्यतः शामिल है न्यूमोनिया, उस न्यूमोनिया की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं ये एजिकेम मेडिसिन। skin की सॉफ्ट टिश्यू में कुछ भी इन्फेक्शन हो गया हो, उसको ठीक करने के लिए भी इसके यूजेस लिया जाता है। Sexual transmitted डिजीज एक बीमारी है जिसको एस टी डी बीमारी कहा जाता है, उस एस टी डी में शामिल है मुख्यतः gonorrhea. उस gonorrhea की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए azithromycin मेडिसिन के सबसे ज़्यादा उपयोग है, एजिकेम बहुत ज़्यादा यूजेस लिया जाता है। सबसे मुख्यतः यूज है typhoid fever को ठीक करने के लिए, चाहे बच्चे हो से लगाकर बुजुर्ग हो, सभी में typhoid fever को ठीक करने के लिए एजिकेम मेडिसिन यानी azithromycin मेडिसिन के बहुत ज़्यादा उपयोग है, जो कि बहुत ज़्यादा ही यूजेस लिया जाता है।
इसके कुछ साइड इफेक्ट क्या रह सकता है कि नहीं रह सकता है। बहुत ही सेफ मेडिसिन माना गया है। इसके साइड इफेक्ट ज़्यादातर नहीं देखा गया है। नॉर्मल तर पेशेंट को इसको साइड इफेक्ट नहीं होता। इसके ओवरडोज पर या ज़्यादा दिन यूज करने पर कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है, जैसे कि नाजोआ वॉमिटिंग जैसी टेंडेंसी रह सकता है, एब्डोमिनल में पेन रह सकता है, डायरिया हो सकता है, किसी को कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है, किसी के स्किन के प्रॉब्लम हो सकता है, जिसके एलर्जिक रिएक्शन है उनमें ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। azithromycin से एलर्जिक जो लोग हैं उनमें ज़्यादा रिएक्शन दे सकता है। जब भी सेलेबा कोई अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट मिले, मेडिसिन को तुरंत बंद करके डॉक्टर से मिलिए, जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सकता है, मेडिसिन चेंज करके या डोज एडजस्ट करके। दोस्तों इसके डोज रूल्स क्या है, जो कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ। डोज रोगी का एज तथा रोग का सीवियरिटी के ऊपर निर्भर करता है। यहाँ दो टाइप्स के डोज निर्धारण किया जा सकता है। एक सात साल से लगाकर बीस साल के जो बच्चे हैं उनमें एक बार ही डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। तीन से लगाकर पाँच दिन से ही बहुत ज़्यादा आराम मिल जाता है। एक बार रात में खाने के बाद लेने के सलाह दी जाते हैं डॉक्टर द्वारा। और जो बीस साल से लगाकर बुजुर्ग सभी में ये ढाई सौ एम जी का टैबलेट दिन में दो बार करके दिया जा सकता है। सुबह शाम दो बार करके खाने के बाद चल सकता है। यह तीन से लगाकर पाँच दिन भी चल सकता है या ज़्यादा दिन भी डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है, रोग की गंभीरता देख के। खुद से ना यूज कीजिए, डॉक्टर के सलाह से ही यूज कीजिए। दोस्तों इसके सेफ्टी इन्फॉर्मेशन क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या है, किन लोग यूज कर नहीं कर सकते, किन लोगों को कैसे ही देना चाहिए। इसको डायरेक्ट एक टैबलेट पानी के साथ निगलना पड़ता है। इसको तोड़ के अब डोज के एक्यूरेसी नहीं निकाल सकते, इसीलिए तोड़ के ना लीजिएगा। डॉक्टर जितना डोज लिखा है उतना ही लीजिएगा। इसको प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में सेफली यूज किया जा सकता है, लेकिन डॉक्टर के सलाह के साथ कुछ भी मेडिसिन खुद से ना यूज कीजिए। ये एडुकेशनल पर्पस के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये मेडिसिन लेने की मैं सलाह नहीं देता, कुछ भी प्रमोशनल वीडियो ये नहीं है, ये ओनली एडुकेशनल पर्पस है। इसको डॉक्टर के सलाह के साथ किडनी प्रॉब्लम और लीवर प्रॉब्लम को जो पेशेंट है उनमें लिया जा सकता है। जो लोग इनके इंग्रेडिएंट से पहले एलर्जिक रह चुका हो उनमें बिल्कुल भी नहीं दिया जा सकता, लाइफ थ्रेटिंग प्रॉब्लम हो सकता है। जो लोग अल्कोहल का सेवन करते हो विथ अल्कोहल ये लिया नहीं जा सकता। यही इसके सेफ्टी रूल्स है। दोस्तों आज का वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन देना था आप लोगों को azikem 250 mg tablet के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा आगे से ही वीडियो पाने के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छा रहिए, धन्यवाद।